नमस्कार किसान भाइयों आपका अपना YouTube channel UP KISAN HAMARA JAN। किसान भाइयों, आज हम आपको गोभी की नर्सरी गिराने की एक विशेष एवं बढ़िया तरीका बताएँगे इस वीडियो में। किसान भाइयों, आप देख पा रहे हैं जो खेत के मतलब अच्छे से निराई गुड़ाई की गई है, इसमें गोबर की सड़ी हुई खाद भी डाल दी गई है। और और हम आपको बताएँगे कितनी लंबाई मतलब कितनी दूरी पे कौन कौन सी आपको उर्वरक डालनी है, एक एक डिटेल जानकारी इस वीडियो में बताएँगे। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही बेल आइकन दबा दीजिए। तो आइए किसान भाइयों, आपको हम दिखाते हैं कि हमारी खेत की मतलब निराई गुड़ाई कैसे की जाती है। जैसे आप देख पा रहे हो कि जो नाला आप देख पा रहे होंगे, जैसे नाला बनाई जा रही है, मतलब यह बारिश के मौसम में हम पानी निकालने के लिए बनाते हैं। किसान भाइयों, पहले हमें बहुत अच्छे तरीके से पहले इसे बहुत ही मिट्टी को भुरभुरी बना भुरभुरी बना लेनी चाहिए, इसे बढ़िया से जुताई करनी चाहिए। जिसे आप देख पा रहे होंगे कि जो हमारे मतलब उसमें जो खरपतवार है उसे अच्छे से निकाल देनी चाहिए। और साथ ही जो आप देख पा रहे होंगे इधर जो खेत की जुताई हो रही है, यह हमारी जुताई का एक अच्छा साधन है, जिससे हम खेत को बढ़िया से बढ़िया जुताई कर सकते हैं और उसमें के जो मतलब मट्टियाँ है वो छोटे छोटे टुकड़े मतलब विभाजित हो जाता है, भुरभुरी बन जाता है, इसलिए हमारी बीज अच्छी से अच्छी अंकुरण होती है। किसान भाइयों, हमें मतलब जो खेत होती है, जो आप देख पा रहे होंगे इधर जो इसमें की जो खरपतवार होती है उसे बहुत अच्छी तरह से निकाल लेनी चाहिए, नहीं तो हमें बाद में हमारी जो बीज होगी वो नुकसान हो जाएगी। जैसे आप देख पा रहे होंगे हमने घास को मतलब बहुत अच्छे तरीके से इसे निकाल दिया हुआ है। किसान भाइयों, जो आप देख पा रहे होंगे इधर अगर हम बढ़िया से अगर इसमें की मिट्टी भुरभुरी ना करें और मिट्टी हमारी जो बड़ी बड़ी रहेगी तो हमारी बीज अंकुरण नहीं हो पाएगी, उसके नीचे कुछ नुकसान हो जाएगा। किसान भाइयों, जो आप इधर खरपतवार देख पा रहे होंगे, अगर इसे हम अच्छी तरीके से निकाल ना सकें तो जो हमारी जो बीज होगा बाद में जनरेशन के बाद वो नुकसान हो सकता है। इसलिए पहले से हम अगर खरपतवार को निकाल दें तो हमारी और अच्छा काम होगा। किसान भाइयों, अगले टॉपिक, किसान भाइयों, इसे हमें पहले अच्छे तरीके से सड़ी हुई गोबर की खाद डाल देनी चाहिए, तभी तो हमारी ज़्यादा से ज़्यादा मतलब पौधे विकास करेंगे। इसमें किसान भाइयों, आप जो देख पा रहे होंगे हमारी जो क्यारी है, किसान भाइयों इसे क्यारी बहुत अच्छे तरीके से बनाना चाहिए। थोड़ा बारिश के समय हमें ऊँची क्यारी बनानी चाहिए ताकि हमारी पानी जो हो सके वो इस नालियों के माध्यम से निकल सके। किसान भाइयों, जो आप देख पा रहे होंगे जो हमारी फर्स्ट जो वैरायटी है उसे हमने क्लाउज कंपनी की दिशा एफ वन हाइब्रिड लगाई ले रखी है, और जो हमारी दूसरी है वो हमारी सिमनिस कंपनी की गिरजा हाइब्रिड कॉलीफ्लावर है। मतलब दो हमने वैरायटी को चूज किया है जो आज हम नर्सरी डालने वाले हैं। दिनांक की बात करें तो आज हमारी सत्रह अगस्त हो चुकी है। किसान भाइयों किसान भाइयों अगर आप किसी भी बीज को अगर ले रहे हैं, अगर वो आपको मतलब अगर आपको गलत मतलब कोई बीज अगर प्रोवाइड कर रहा है तो उससे पहले आप जैसे आप स्कैनर देख रहे हैं, इसे स्कैन करके आप पता लगा सकते हैं या कंपनी की है या डुप्लीकेट काम इस, इस पर किया गया है। जैसे आप देख पा रहे हो किसान भाइयों, इस प्रकार से आप देख सकते हैं।
किसान भाइयों, जैसे आप देख पा रहे होंगे, जो मतलब यह गोभिया की मतलब मतलब गोभी की है मतलब हम नर्सरी डाल डालने वाले हैं, जो खेत की तैयारी हो चुकी है।
फिर देखिए।
आज मतलब हम इसे अब गोभी की नर्सरी डालने के दो तरीके हैं, एक बिखेर कर डाल सकते हैं और एक लाइन की विधि से डाल सकते हैं। जो मतलब आपको मतलब जिस प्रकार आपकी अच्छी साधन हो सके उस प्रकार आप गिराइए और अच्छी से अच्छी मतलब इसकी नर्सरी जब उगेगी तो आप उसे देखभाल कर सकते हैं। किसान भाइयों, गोभी की नर्सरी गिरा, जिस दिन आप गोभी की नर्सरी डालते हैं उससे 20 से 25 दिनों बाद गोभी की नर्सरी तैयार हो जाती है ट्रांसप्लांटिंग के लिए। किसान भाइयों, अगर मतलब उस किसान भाइयों, अगर आप मतलब गोभी की नर्सरी डालते हैं, जो आप देख पा रहे होंगे इस वीडियो के माध्यम से, मतलब नर्सरी डालने से पहले हमें क्या क्या के ध्यान रख लेनी चाहिए। हमें मतलब मसारी लेना चाहिए या पॉलीथीन का मतलब ले लेना चाहिए ताकि हमारी जो बारिश में हो वह नुकसान ना हो सके। जैसे आप देख पा रहे होंगे, यह बारिश में हमारे मतलब कुछ पौधे नुकसान हो चुके हैं। किसान भाइयों, जो आप पौधे देख पा रहे होंगे, आज छः नौ दिन का हो चुका है।
बनाने के लिए आपका
जैसे मतलब किसान भाइयों, आपको मतलब नर्सरी डालने से पहले पहले ध्यान रख लेनी चाहिए कि हमारी उपयोग की वस्तुएँ हैं कि नहीं है। पहले हमें पॉलीथीन लेनी चाहिए ताकि हमारी जो बीज बीज गिराएँ, ताकि हम उसे बारिश के मौसम में उसे हम उसे मतलब उसमें जब मतलब उसके अंदर जब पानी अगर आ जाएगा तो हमारे बीज जनरेशन नहीं हो पाएगा। जैसे आप ये देख पा रहे होंगे, ये बीज कुछ अच्छा ही जर्मिनेशन हुआ है। किसान भाइयों को ही मतलब बीज डालने से पहले यह हमें पॉलीथीन ले लेनी चाहिए, जैसे आप देख पा रहे होंगे। इसे मतलब आप जिस प्रकार लेना चाहेंगे उस प्रकार ले सकते हैं, मतलब लंबाई चौड़ाई के हिसाब से। किसान भाइयों, इसकी मार्केट की भाव की बात करें तो बीस रुपये से पच्चीस रुपये मीटर की प्रति आपको मिल जाएगी, जो आप इधर देख पा रहे होंगे। किसान भाइयों, जो आप देख पा रहे होंगे, हमारी कुछ प्रॉब्लम की वजह से हमारे जो बीज देख पा रहे होंगे, इसमें बारिश की वजह से नुकसान हो चुकी है। इसलिए आप इस तरह मतलब गलतियाँ ना करें ताकि आपकी बीज ना नुकसान हो सके। इसलिए किसान भाइयों, आप पहले से ही पॉलीथीन ले लें या मच्छरदानी ले रख सकते हैं। किसी भी मतलब एक को लेकर आप अपने बीज को, नर्सरी को बचा सकते हैं। बारिश आने से पहले उसे हमें बहुत अच्छे तरह क्वालिटी से उसे मतलब तोप देनी चाहिए। किसान भाइयों, साथ ही बीज गिराने के मतलब खेत को एकदम समतल होनी चाहिए ताकि एक तरफ से मतलब हमारे अगर पानी हो सके तो एक तरफ से निकल जाए। किसान भाइयों, दूसरे टॉपिक हमारे होनी चाहिए कि खेत को एकदम मिट्टी को भुरभुरी बना लेनी चाहिए। जैसे आप देख पा रहे होंगे किसान भाइयों कि मिट्टी एकदम भुरभुरी बन चुकी है। किसान भाइयों, हमें बीज गिराने से पहले पहले हमें अपने मौसम पे ध्यान लेनी चाहिए, क्योंकि मौसम कभी भी ख़राब हो सकती है। इसलिए हमें बीज गिराने से पहले किसान भाइयों, जैसे आप देख पा रहे होंगे, हम बीज आज ही गिराने वाले हैं। खेत की तैयारी भी हो चुकी है। आज गिराते समय हमें ध्यान देनी चाहिए ताकि हमारी जो खेत है वो एकदम समतल होनी चाहिए, जैसे आप देख पा रहे होंगे।
दिखा दिया हाय दोस्तों।
किसान भाइयों, बीज गिराने से पहले हमें यह ध्यान लेना चाहिए कि हमारी खेत समतल हो, ताकि बारिश की जो पानी हो, बारिश आने, आते समय वो मेरी नालियों के जैसे बनाए हुए हैं, इस नालियों से बाहर हो सके। किसान भाइयों, जिस प्रकार हम बीज डालते हैं, उसे मतलब गिराने के पश्चात हमें खरपतवार मतलब या बीज गिराने के पश्चात मतलब हम मतलब सीड जब खेत में लाइन से या बिखेर कर जब बीज गिरा देते हैं तो बराबर करने के पश्चात उसे केले के पत्ता या खर मतलब खर से तोप देना चाहिए, ताकि हमारे बीज अच्छा से अच्छा जर्मिनेशन हो सके। किसान भाइयों, अगले पार्ट में आपको बताएँगे हम किस प्रकार हमारी नर्सरी जमा है। किसान भाइयों, अगली वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबा दें। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।